नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube Channel में। पिछले कुछ Videos में कुछ सवाल आए थे कमेंट बॉक्स में, आज ये वीडियो मैं उसी पर बना रहा हूँ। अक्सर जब भी हम एंकरिंग करते हैं, चाहे स्टेज एंकरिंग हो या टीवी एंकरिंग हो या फिर आरजेइंग का काम हो, उस वक्त कई तरह की गलतियाँ होती हैं और वो गलतियाँ होती हैं लंबे शब्दों में या फिर बोलने को लेकर। पता नहीं चल पाता किस शब्द का उच्चारण कैसे करना है। अगर लंबे शब्द हैं, मसलन किंग कर्तव्य विमूढ़ या फिर विशाखापट्टनम या तिरुवनंतपुरम, इस तरह के जब शब्द होते हैं तो अक्सर ये दिक्कत होती है कि उनमें फंबल हो जाता है, यानी कि उसमें हमारी जीभ लड़खड़ा जाती है तो हम शब्द का सही उच्चारण नहीं कर पाते। रिकॉर्डिंग्स होती हैं तब तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जब हम लाइव किसी शो को करते हैं, चाहे न्यूज़ एंकरिंग की बात है, प्रोग्राम एंकरिंग की बात है या फिर स्टेज शो की बात है या फिर हम आरजेइंग कर रहे हैं, उस वक्त दिक्कत ये होती है कि हम उसे सुधार नहीं सकते क्योंकि हम लाइव हैं। तो कुछ चीज़ें हैं, कुछ टिप्स मैं आपको आज इस वीडियो में देना चाहूँगा कि जब भी आप एंकरिंग करें तो इस तरह की गलतियों से कैसे बचें। सबसे पहली टिप्स तो ये है और वो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट टिप है। होता क्या है कि हम जब भी एंकरिंग करते हैं, बोलते हैं, काफ़ी जल्दी जल्दी बोलते हैं और इसकी वजह से होता क्या है कि हम हमारी स्पीड पर कंट्रोल नहीं कर पाते हैं और उसकी वजह से अक्सर इस तरह के फंबल्स होते हैं, इस तरह की गलतियां होती हैं। तो उसके लिए सबसे पहले ज़रूरी है कि आप अपनी जो बोलने की रफ्तार है, स्पीड, उसको कंट्रोल रखें। देखिए, मैं, आप कंफ्यूज नहीं हो, स्पीड और वॉल्यूम दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं। वॉल्यूम मतलब आवाज़ का जो लेवल है वो ज़्यादा करना। जैसे मैं अभी एक नॉर्मल लेवल में बोल रहा हूँ, मैं वॉल्यूम की बात कर रहा हूँ, पहले आपको वॉल्यूम बता दूँ। वॉल्यूम का मतलब मैं अभी जिस वॉल्यूम लेवल में बोल रहा हूँ उससे अगर नीचे वॉल्यूम लेवल होगा तो वो ये होगा। अब जिस लेवल, लेवल में मैं आपसे बात कर रहा हूँ वो कम है, इसको अगर हाई करेंगे, मैं जिस लेवल में आपसे बात कर रहा हूँ वो हाई लेवल है, तो ये वॉल्यूम हुआ। और स्पीड क्या होती है, मैं आपसे जो बात कर रहा हूँ, मैं आपको कुछ समझाने की, ये मेरी स्पीड है जो मैंने कम की। अगर मैं स्पीड को बढ़ाता हूँ तो वो इस तरह से होगा। मैं जो आपसे कहना चाहता हूँ वो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि जब भी आप बोलें तो आप धीरे-धीरे बोलें, ये स्पीड है। तो आप दोनों में अंतर समझें, वॉल्यूम और स्पीड। तो आपको स्पीड को नॉर्मल करना है, यानी कि जल्दी-जल्दी नहीं बोलना है। जल्दी-जल्दी बोलने से क्या होता है, देखिए जो भी चीज़ हम बोलते हैं वो हमारे दिमाग में आती है, दिमाग से हम उसको, अ, संकेत मिलते हैं कि आपको बोलना क्या है, उच्चारण क्या करना है। तो जब जल्दी-जल्दी हम सारी चीज़ों को करते हैं तो उसका सिंक्रोनाइजेशन जो है, तारतम्य, वो बिगड़ जाता है। उसकी वजह से क्या होता है, जब हम सोचते हैं और जब उसको संकेत मिलते हैं और बोलने की मुद्रा में तब तक हम आते हैं, ऐसे में नया शब्द हमारे मुंह से निकलने लगता है और उसकी वजह से ये सारी गलतियां होती हैं। तो ये तारतम्य, ये सिंक्रोनाइजेशन बनाए रखने के लिए बहुत ज़रूरी है कि आप जब भी बोलें स्पीड को नॉर्मल रखें। दूसरा आपको जो टिप है वो ये है, जब भी इस तरह के शब्द आ जाएं जिनमें थोड़ा सा, आ, आ, लंबा शब्द है, बड़ा है, कोई शहर का नाम हो सकता है, <clears throat> उसके अलावा कोई भी शब्द हो सकता है, किसी का नाम हो सकता है, ऐसे में आप हल्का सा पॉज लें। उस पॉज से क्या होगा कि आपको उस शब्द को सही तरीके से पढ़ने में मदद मिलेगी। इतना वक्त आपको मिल जाएगा कि आप उसको समझ सकें, पढ़ सकें, आपकी आँखें देखें, उसके बाद दिमाग को संकेत मिले, वो उसको सही समझे और फिर आपकी जो कंट्रोल्ड स्पीड होगी बोलने की, उससे वो उच्चारण सही होगा। अगर आप उसको जल्दी जल्दी पढ़ेंगे, पॉज नहीं लेंगे, तो उसमें आपको पूरा शब्द दिखेगा नहीं और उसमें कोई ना कोई अक्षर आप मिस कर देंगे और उसकी वजह से वो शब्द आप जो उच्चारण करेंगे उसका वो गलत होगा। तो पॉज कैसे लें? मैं यहाँ से तिरुवनंतपुरम जा रहा था, तो देखिए आप, मैंने तिरुवनंतपुरम, चूँकि लंबा शब्द है, हो सकता है इसमें मैं गलती करता, इसलिए मैंने थोड़ा सा पॉज लिया। उस पॉज के वक्त में मैंने उस शब्द को पूरा एक तरह से सरसरी नज़र से देख लिया। तो जैसे भी इस तरह के कोई शब्द आपके सामने आते हैं तो हल्का सा पॉज लें, लेकिन वो पता नहीं चलना चाहिए। उनको ये लगना चाहिए कि आपने एक ब्रीदिंग स्पेस लिया, आपने एक नेचुरल पॉज लिया। तो इसको आपको थोड़ा सा प्रैक्टिस से ये चीज़ सामने आएगी आपकी, आप कैसे इस पूरे तारतम्य को बिठाएँ। इसके अलावा <clears throat> थर्ड टिप जो है वो ये है कि जब भी आप इस तरह के गूढ़ शब्दों को अगर आप देख रहे हैं या आपके स्क्रिप्ट का हिस्सा है या आपको बोलना है, तो उनमें उनको टुकड़े में तोड़ दीजिए। जैसे मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया, तिरुवनंतपुरम, तिरुवनंतपुरम, इससे भी आपको काफ़ी आसानी होगी उस शब्द को समझने में। जैसे अहमदाबाद, अहमदाबाद, या फिर किंग कर्तव्य विमूढ़। इससे क्या होगा कि आप जब शब्दों को तोड़ तोड़ कर बोलेंगे तो आपको उन शब्दों का उच्चारण करने में आसानी होगी। आपको बीच में, उनके बीच में पॉज नहीं लेना, उससे पहले पॉज लेना है ताकि आप उसको समझ सकें, जो मैंने आपको दूसरी टिप में बताया। तो तीसरी टिप यह है कि आप उन शब्दों को तोड़ तोड़ कर बोलें। तोड़ तोड़ कर बोलने का मतलब यह है कि आप आ, उनका उच्चारण इस तरह से करें कि आ, वो शब्द आपको बोलने में आसानी हो, लेकिन पूरा एक शब्द लगे। तिरुवनंतपुरम, आप इसको जल्दी जल्दी बोलेंगे तो गड़बड़ होगी, जैसे तिरुवनंतपुरम, कुछ भी गड़बड़ हो सकती है इसमें। तो इसलिए ज़रूरी है कि आप पहले नंबर की टिप स्पीड कंट्रोल रखें, दूसरे नंबर की टिप हल्का सा पॉज लें, और तीसरे नंबर की टिप ये है कि आप उस शब्द को तोड़ तोड़ कर बोलें। अगर आप घर पर इसकी प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो इसका एक आसान सा तरीका है। स्क्रिप्ट जो भी आपके सामने है उसमें उस लंबे शब्द के बीच में जहाँ पर आप उसको तोड़ना चाहते हैं, यूँ लंबी लकीरें पेन से खींच लें, उससे आपको आसानी रहेगी उस शब्द को तोड़ने में। फिर आप उसकी प्रैक्टिस करें। तो एक प्रैक्टिस हो सकती है, जनरल प्रैक्टिस, जिससे आप जब भी कोई एंकरिंग कर रहे हैं, कोई शो कर रहे हैं, तो इस तरह के कठिन शब्दों से आप बचते हुए तो नहीं मैं कहूँगा, क्योंकि आप बच नहीं रहे, लेकिन उनको बहुत अच्छी तरह के से चबा चबा कर, जैसे शब्दों को हम बोलना कहते हैं, आप उनका सही उच्चारण कर पाएंगे। क्योंकि आप देखें, आपको जो भी अच्छे बोलने वाले पसंद हैं वो बहुत अच्छी तरह से उच्चारण उन शब्दों का करते हैं।
तो ये आपको वीडियो कैसा लगा? अगर आपको लगता है कि आप ऐसे ही कोई और टिप लेना चाहते हैं जिनसे आप ये समझ सकें कि हम हमारी एंकरिंग को या हमारे बोलने की कला को कैसे बेहतर कर सकते हैं, आप कमेंट बॉक्स में मुझे लिख सकते हैं। अगला वीडियो मैं उसी पर बनाने की कोशिश करूंगा। ये वीडियो आपको अगर अच्छा लगा है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हाँ, उससे पहले हमारे YouTube Channel को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और उसके बाद उसके आगे जो बेल आइकन है उस पर ज़रूर क्लिक करें, क्योंकि उस पर क्लिक करने के बाद जब भी मैं कोई नया वीडियो बनाऊंगा तो आपको उसे ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, आपके पास अपने आप एक नोटिफिकेशन आ जाएगा ताकि आप उस वीडियो को देख सकें। एक अभी मेरे दिमाग में ख्याल आया कि हो सकता है आने वाले वक्त में मैं उस वीडियो को भी बनाऊं जिसमें आपको इसी बोलने की कला से जुड़ी हुई जो दिक्कतें आ रही हैं उनको मैं और बेहतर करने की कोशिश करूं, जिनमें ये हो सकता है कि आप कहाँ पर सांस लें, कहाँ पर आप किसी शब्द को खींच कर बोलें, कहाँ पर आप शब्द को थोड़ा सा दबाना है, कौन से ऐसे शब्द होते हैं जिनको आपको स्ट्रेस करके बोलना है। क्योंकि बोलने के अंदाज में आपने देखा होगा जैसे अमिताभ बच्चन बोलते हैं कौन बनेगा करोड़पति द्वितीय, हम इसको क्या बोलते हैं? द्वितीय, जबकि यह है द्वितीय। तो मात्राओं का उच्चारण कैसे किया जाता है ये मैं कोशिश करूँगा आने वाले वक्त में वीडियो बनाऊँ उसको लेकर, ताकि आप आ की मात्रा, ई की मात्रा, ऊ की मात्रा जो छोटी बड़ी होती हैं उनका सही उच्चारण कैसे होता है और उसको आप कैसे अपनी प्रैक्टिस में लाएं, ये मैं आपको बता सकूं। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। नमस्कार।